ओके गाइस तो सबसे पहले में आप लोगों को इस वीडियो के बारे में बता दू ये वीडियो है बेसिक टू एडवांश इंग्लिस ग्रामर रूल्स पार्ट सेवंड ठीक है ये सेवंड पार्ट है इस सीरीज का और बाकी के पार्ट जो की छह पार्ट है वो मैं दूंगा जो कि आपको समझने में आसानी हो ठीक है तो इस वीडियो को सुरू करते हैं देखिए मॉडल के सहता से हम एबिलिटी मतलब सामर्थ पावर मतलब सक्ती परमीशन मतलब अनुमति रिक्वेस्ट मतलब अनुरोद मतलब संभावना अधी को व्यक्त करते हैं इनके स साथ हमेशा वर्ब की first form का यूज होता है यह ध्यान रखने वादे बात है इनके साथ हमेशा वर्ब की first form का ही यूज होगा अगर model वर्ब के बाद have to का परियोग हुआ have to का परियोग हुआ है तो भी वर्ब की first form का ही परियोग होगा लेकिन ध्यान रखना परंतु model व्रब के बाद केवल have का परियोग है तो वर्ब three मतलब की पस्ट पार्टिसिपल का यूज होगा वर्ब की third form का ठीक है यह याद रखना है अगर केवल have है तो हमेशा वर्ब की third form का का यूज करना है model verb के साथ ठीक है देखिए can मतलब सकता है के sense में subject plus can plus verb की first form plus object can have to का use करेंगे पढ़ सकता है के sense में subject plus can have to plus verb की first form plus object could का का यूज करेंगे सका के sense में subject plus could plus verb की first form plus object could have का यूज करते हैं सकता था के sense में subject plus could have plus verb की third form plus object should का यूज करेंगे चाहिए के sense में subject plus should form plus verb की first form plus object should have का यूज करेंगे चाहिए था के sense में subject plus should have plus verb की third form plus object out to का यूज करेंगे चाहिए के sense में subject plus out to plus verb की first form plus object out to have का यूज करेंगे चाहिए था के sense में subject plus out to have plus verb की third form plus object तो यह जो चाहिए चाहिए इनमें मैं difference बताऊंगा आप लोगों कुछ ठीक है देखिए may and might का use करेंगे सकता है के sense में जो की possibility बताएगा subject plus may or might plus word के first form plus object may or might have मतलब सकता था possibility subject plus may or might plus word के third form plus object use to का sense करेंगे करता था के sense में subject plus use to plus word के first form plus object would का use करेंगे किया करता था के sense में subject plus would plus word के first form plus object मस्ट का यूज करेंगे जरूर चाहिए कि sense में subject plus must plus verb की first form plus object must have मतलब जरूर होगा या चुका है ठीक है इस sense में subject plus must have plus verb की third form plus object dare का यूज करते हैं हिम्मत करना के sense में ठीक है subject plus dare plus verb की first form plus object has to have to का यूज करेंगे करना है करना पड़ता है कि sense में subject plus has to या have to plus verb की first form plus object have to का यूज करेंगे करना था करना था या करना पड़ता था या करना पड़ा के sense में subject plus have to plus verb की first form plus object will have to का यूज़ करते हैं करना होगा करना पड़ेगा की सेंस में subject plus will have to plus work की first form plus object need मतलब जरूरत इसका rule है subject need plus work की first form plus object अब need to का यूज़ करते हैं करने की जरूरत ने की जरूरत की सेंस में ठीक है subject plus need to plus work की first form plus object आईए अब sentences देखते हैं और उनके examples से आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे और किस sense में use करते हैं ये भी हम आपको बताता हुआ चलूँआ देखिए He can speak English fluently मतलब ability यहाँ पर can का use हम ability दिखाने के लिए कर रहे हैं वो धारा परवांग्रेजी बोल सकता है He can drink 6 liter of milk मतलब capacity मतलब चमता वो 6 liter दूद पी सकता है इस sense में I can lift this table power मतलब सक्ती की बात हो रही है कि मैं ये table उठा सकता हूँ तो हमने can का use किया Can I come in sir request but not polite can का use करते हैं तो हम polite मतलब की Unpolite होता है ठीक है ये polite नहीं होता बिलकुल भी बिलकुल भी सिष्टा चार के विरुद्ध होता है मतलब यार दोस्तों से हम कह सकते है I'm coming ठीक है लेकिन हम किसी teacher के साबने can I come नहीं कह सकते ठीक है आफिस में जाना चाहते है ठीक है इस परकार से तो में I come कहेंगे में I come in sir क्या मैं अंदर आ सकता हूं महास है he can speak English fluently यह ability था वो धारा परवा अंग्रेजी बोल सकता है और negative में देखिए he cannot speak English fluently और interrogative बनेगा can he speak English fluently क्या वो अंग्रेजी बोल सकता है how can he speak English fluently वो इंग्लिस कैसे बोल सकता है ठीक है देखिए can have to का यूज करेंगे पढ़ सकता है के sense में subject plus can have to plus word के first form plus object देखिए he can have to go out from here मतलब उसे यहां से बाहर जाना पढ़ सकता है तो पढ़ सकता है का sense आया ना he can have to go out from here अब कहते हैं हम we can have to call him मतलब हमें उसे बुलाना पढ़ सकता है he can have to come here उसे यहां आना पढ़ सकता है उन्हें वहां जाना पढ़ सकता है मतलब they can have to go there अगर हम कहें they may have to go there मतलब कम संभावना है जब हम कहते हैं can have to go there मतलब कि उसकी जाने की संभावना ज्यादा है लेकिन अगर हम में का यूज कर देते हैं can की जगा ठीक है can की जगा में का यूज करते हैं तो कम संभावना है उसके जाने की उन्हें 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 के जाने की ठीक है कुड का यूज करेंगे सका के सैंस में subject प्लस कूड प्लस वर्प के first form प्लस object I could not play that game मतलब मैं वो गेम नहीं खेल सका या खेल पाया पाया या सका के सैंस में हम कुड का यूज करते हैं ठीक I could talk to her मैं उससे बात कर सका या पाया मैं उससे बात कर पाया कर सका ठीक है I could have talked to her could have का यूज हुआ तो हमने वर्प की third form का यूज किया तो मैंने आपको बता कि किसी भी model वर्प के वाद अगर have use होता है तो हम वर्प की third form का यूज करेंगे अगर किसी भी model वर्प के साथ have to का use होता है तो to के बाद हम हमेशा वर्प की first form का use करेंगे to के बाद ठीक मैं उससे बात कर सकता था I could not have played that game मतलब मैं उस game को नहीं खेल सकता था क्या आप मुझे अपनी कलम दे सकते हैं could you give me your pen may you give me your pen can you give me your pen तो यहां पर जो सबसे ज़्यादा polite होगा वो होगा could ठीक है मतलब कि यही आप लोगों को कहना चाहिए could you give me your pen can you give me your pen यह होता है यार दोस्तों में माहौल में जो हम बात करते हैं spoken English में यार दोस्तों के साथ उसमें यह use होता है can यह make a use कर सकते हैं ठीक है और could का use सबसे better है किसी से कुछ मांगने के लिए could you give me your pen your book your pencil ठीक है कुछ भी मांगने के लिए और जब make a use करते हैं यह could से थोड़ा कम है लेकिन इसका भी use कर सकते हैं लेकिन can का use हम सिर्फ यार दोस्तों के साथ करते हैं should मतलब चाहिए should plus sorry subject plus should plus what के first form plus object you should go there मतलब आपको वहाँ जाना चाहिए you should take care of your health मतलब आपको अपनी सिहत का खयाल रखना चाहिए you must take care of your health मतलब आपको अपनी सिहत का खयाल जरूर रखना चाहिए तो यहां पर देखे should में आपको differences बता दू दोनों का ही स्यान सारा चाहिए ठीक है रखना चाहिए लेकिन should वाली में जरूर नहीं है मतलब की एक नम जरूर ही नहीं है रखना सिक हम कह रहे हैं कि आपको रखना चाहिए ठीक है लेकिन जब हम must कर दो करें तो हम कह चहत कर रहे हैं आपको ये करना चाहिए था, he should have considered his mistake, sorry, considered, ठीक है, considered his mistake, उसे अपनी गलती पर विचार करना चाहिए था, he should have accepted his mistake, उसे अपनी गलती को स्विकार करना चाहिए था, तो considered मतलब, विचार करना और accepted मतलब, स्विकार करना, ठीक है, अब हम यूज करते हैं, out to का मतलब, चाहिए, इसका परियोग करता भी और नैतिक जिम्मिदारी के लिए किया जाता है, देखिए, मनोज out to go, मतलब, मनोज को जाना चाहिए, मनोज out, not to go, मनोज को नहीं जाना चाहिए, कोई जिम्मिदारी हो सकती है, तो उससे नहीं जाना चाहिए, ठीक है, out, मनोज, not to go, क्या मनोज को नहीं जाना चाहिए, when out, मनोज to go, मतलब, मनोज को कब जाना चाहिए, we are to respect our parents, हमें अपने मात्तपता का रिस्पेक्ट करना चाहिए मतलब आदर करना चाहिए अब दिखिए out to have का यूज चाहिए था subject प्लस out to have प्लस वर्ब की third form प्लस object हमें गरीबू की मदद करनी चाहिए थी we out to have had the poor we out to have followed traffic rules मतलब हमें याता यात नियमों का पालन करना चाहिए था अगर हम कहें we should have followed the traffic rules तो ये भी ये ही काम करेगा ठीक है मतलब कि आप out to का भी यूज कर सकते हैं और should have का भी यूज कर सकते हैं ठीक है out to have का या should have का दोनों में से किसी का भी में और माइट मतलब सकता है possibility मतलब संभावना देखिए आज बारिस हो सकती है हम कहाँ सकते it may rain today या it might rain today तो यहां जो it may rain today है मतलब कि बारिस होने की संभावना ज़्यादा है it may rain today आज बारिस हो ही सकती है ठीक है और यह है जो, it might rain today, सायद आज बारिस हो सकती है, it might rain today, might मतलब सायद हो सकती है, लेकिन may आज हो ही सकती है, समझे, मतलब may का युस करेंगे, ज्यादा संभावना है, might का युस करेंगे, कम संभावना है, किसी चीज के होने की, may, might, have, ठीक है, may, might, may या might, उसके बाद have, मतलब सकता था, possibility, subject, प्लस may, might, प्लस वर्ब की थार्ट फॉर्म, प्लस object, कल बारिस हो सकती थी, it may have rained yesterday, मतलब कि कल बारिस हो सकती थी, ज्यादा संभावना थी, may का युस किया, it might have rained yesterday, मतलब सायद कल बारिस हो सकती थी, समझे कम संभावना है माइट का यूज कर रहे हैं तो कम संभावना थी बारिस होने की ठी यूज्टू का यूज करते हैं अब मैं इस स्कूल में पढ़ा करता था तो करता था कि सैंस में हमेशा यूज करेंगे जो हम पिछली पिछले सालों में या पिछली दुनों में किया करते थे उसके लिए हम यूस्टू का यूस करते हैं जो हम अपने अथीत में किया करते थे देखें मैं यहां खेला करता था या मैं यहां खेलता था दोनों का सैंस एक ही है I used to play here वह मेरे बारे में सोचा करती थी she used to think about me अब हम would का यूज़ करते हैं करता था कि सैंस में subject plus would plus birth के first form plus object वो मेरे बारे में सोचा करती थी she would think about me तो अब would का यूज़ कर सकते हैं इस परकार के sentences के लिए ठीक है वो मेरे बारे में सोचा करती थी she used to think about me या she would think about me मैं इस school में पढ़ा करता था I would study in this school मैं यहां खेला करता था या खेलता था हम यह भी कह सकते I would play here समझें? देखिए must मतलब जरूर चाहिए के sense में आपको उसकी आवाज से मदद करनी चाहिए you must help him अवस या जरूर ठीक है जरूरी है you must help him आपको अपने माता पिता का आदर आदर जरूर करना चाहिए you must respect your parents a must have का मतलब जरूर या चुका होगा subject plus must have plus बार की third form plus object देखिए he must have done all these उसी ने ये सब किया होगा तो यहां पर होगा चुका होगा कुछ चीज कर चुका होगा किया होगा गया होगा इस chance में या जरूर उस चीज को किया होगा ठीक है you must have done all these मतलब उसी ने ये सब किया होगा मनोज must have seen सुनीता मनोज ने सुनीता को आवस्य या जरूर देखा होगा लड़के cricket match खेल चुके होगे या चुके हैं the boys must have played the cricket match ठीक है अब हैस्ट और हैस्टू जानते हैं मतलब करना है करना पड़ता है सब्जेक प्लस हैस्टू प्लस हैस्टू या थैव्टू अकॉडिन्टू सब्जेक्ट हम हैस्टू को या युज़ज करते हैं प्रियोग विवस्ता मतलब कंपल्शन अनिवारता मतलब नैसेसिटी और जरूरत मतलब नीड को दरसाता है इस यह जो इस्ट्रक्टर है इसका प्रियोग देखिए मुझे आफिस जाना पड़ता है I have to go to office मुझे काम नहीं करना पड़ता है I don't have to work उसे महनत नहीं करनी पड़ती है he has not to work hard या he doesn't have to work hard अब hat to का यूज देखिए उसे office जाना पड़ता था इससे आप समझ जाएंगे has to और have to के बारे में उसे office जाना पड़ता था उसे office जाना होता था या उसे office जाना पड़ा ये देखिए चार sentences है लेकिन इनकी English जब हम बनाएंगे तो वो ये ही बनेगी he had to go to the office ठीक है तो ये इस चीज में कभी भी confuse मत होया करिए खाली अपना sense यूज करिए किस sense में use हो रहा है ये इन सभी देखिए घ्यान से इस पर गौर करना सभी बातों ये जितने वी वाक्य है सभी का मतलग एक ही है उसे office जाना पड़ा या उसे office जाना होता था उसे office जाना था उसे office जाना पड़ता था ये इन सब बातों का meaning एक ही निकल के आता है ठीक है तो ये ही है he had to go to the office अब ह पड़ेगा कि sense में will have to का use करेंगे, he will have to do this work, उसे ये काम करना होगा क्योंकि उसने अभी तक कुछ नहीं किया है, he will have to do this work because he hasn't done anything yet, हमें ये काम करना पड़ेगा, we shall have to do this work, अब need, need मतलब जरूरत और need to कुछ करने की जरूरत, छिक है, देखे, I need your help मतलब मुझे आपकी मदद किया आप सकता है यो जरूरत है, she needs your help, उसे तुम्हारी मदद की जरूरत है, you need to help me, आपको मेरी मदद करने की जरूरत है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर करें, फैला दे पूरा, इस वीडियो के मैं एम करता हूं 40,000 view के बस ठीक है सिर्फ 40,000 view आपके 2-3 share पे ही हो जाएंगे clear और वो भी एक घंटे में 40,000 हो जाएंगे आपके लिए तो बच्चों का खेर है तो इस वीडियो को जाज जादा like करें share करें और comment करें अगर आप लोगों कोई confusion है तो और इसका 8 पार्ट जो होगा वो मैं जल्दी ही बनाऊंगा इस वीडियो का एम पूरा होते ही 40,000 view पूरे होते ही मैं इसका 8 पार्ट बना दूगा तो thanks for watching take care bye